वंदे मातरम नेटवर्क टेन देख रहे हैं आप और उत्तराखंड खबर के साथ मैं दीपसी द्विवेदी। 15 दिसंबर को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह कलश में लाई गई मिट्टी के पूजन के साथ ही शहीदों के परिजनों के सम्मान कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। और इसके साथ ही प्रदेश प्रवक्ता सुरेश जोशी ने राजनाथ सिंह के दौरे को लेकर कहा है कि बीजेपी ने सैनिकों का हमेशा सम्मान किया है, जबकि कांग्रेस केवल राजनीति करना चाहती है। पीएम मोदी की परिकल्पना और राज्यवासियों की भावनाओं के अनुरूप राज्य में सैन्य धाम के निर्माण को राज्य सरकार के ड्रीम प्रोजेक्ट के तौर पर देखा जा रहा है। प्रथम विश्व युद्ध से लेकर अब तक राज्य के जितने भी शहीद हैं, उन शहीदों के आंगन की पवित्र मिट्टी को एकत्रित कर सैन्य धाम लाने के लिए सैनिक कल्याण विभाग पिछले एक महीने से शहीद सम्मान यात्रा निकाल रहा है। यात्रा के जरिए कलश में लाई गई मिट्टी के पूजन के साथ ही शहीदों के परिजनों को सम्मानित भी किया जाएगा। तो 15 दिसंबर को होने वाले समारोह में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, अजय भट्ट और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी मौजूद रहेंगे। तो आपको बता दें कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 15 दिसंबर को इस कार्यक्रम में शहीद के परिजनों को सम्मानित करेंगे। इसके साथ ही जिस तरह से पूरे उत्तराखंड में जो शहीद हैं उनके आंगन से मिट्टी लाई जा रही है और एक कार्यक्रम का आयोजन होगा जहां पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह पहुंचकर संबोधन भी करेंगे।
देखिए, पहली बात तो ये है कि ये पहली बार तो हो नहीं रहा है। <clears throat> अगर वन रैंक वन पेंशन की बात करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी देती है। अगर हमारा कोई सैनिक वीरगति को शहादत करता है, उसके घर तक, उसकी माटी तक उसको ले जा करके वहाँ पर जो है कि गंगा में उसको प्रभावित करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकारों के द्वारा ये कार्यक्रम चलाया गया। उनके परिवारों को और सुविधाएं देनी चाहिए, ये कार्यक्रम भारतीय जनता पार्टी के द्वारा चला गया। देश के अंदर सेना और मजबूत बने, नई टेक्नोलॉजी सेना के हाथों में रहे, सेना खुले हाथों से जो है कि आतंकवादियों का सफाया करे, सेना खुले हाथों से अपने दुश्मनों का सफाया करे, ये सारा सम्मान अगर किसी ने देश के अंदर दिया तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने।